बेचे हुई हमारे रेस्पेक्टिब लीडर्स और यहां पाए हुए बेन, बाई, बच्चे सब को मेरी तर्फ से सलाम मैं अभी आदा बिंटे पहले कश्मीर से आया हूँ और शोपियान से आया, साबत कश्मीर से, जो बोस्ट एफेक्टिड मिल्टनसी एरिया है, और वहीं अपने ग़र में रहता हूँ, और मिल्टनसी के उस, जो वहाँ चल रहा है इस वकत, जाहे दैशतगर्दी को हो, मिल्ट मुझे रहे हैं और उसी में जिन्दा हैं और कुम्निस पाइटी का जंडा वहां खड़ा की हुई है मुझे घुशी है कि आज आते आते हमारे लिए आप इतने लोग और इतने नेपा हमारी हमदर्दी के लिए आप यहां बोल रहे हैं जैसे की लिखा है सुपीब आप तो कश्मीर आप कश्मीर के लिए बोल रहे हैं हमारे लिए बोल रहे हैं और हमारे फ्यूचर के लिए बोल रहे हैं तो इसके लिए मैं बहुत-बहुत शुक्रिया करता हूँ आप सब का, आपको मुबारक करता हूँ कि इस हंदोस्तान में सिर्फ मोधी और अमित्शा और अजीद दोवाल ही नहीं हैं बहुत सारे सिकूलर, डेमोक्रिटिक, प्रोग्रिस्यू और लिबलर लोग हैं जिनका हमें फखर है और जिनके होते हुए हम अभी भी सिर्फ नगर में, कश्मीर में ये बोल सकते हैं कि हंदोस्तान, हम हंदोस्तानी हैं और हंदोस्तान के साथ रहेंगे और मरेंगे हंदोस्तान के लिए हम देश चोई नहीं है मैं मोजी जी से कहना चाहूँगा यहां यहां इतने मैंने पोस्टर देखे देवार उपर लगे हुई मैं पढ़ रहा था गहराई से इनको इन पर क्या-क्या लिखा है हमारी सब डिमांडस हमारी सब जो कुछ हम पर बीखती है उसके बारे में यहां आवाज उठाई गई है लेकिन मैं मोजी जी से कहता हूँ और बीजेपी के नेताओं से कहता हूँ कि वो कहते हैं आमने जो कश्मीर में तरकी के दर्वादे खुलेंगे जो मुर्यत आएगी मैं कहता हूँ कि बीजेपी का कोई नेता है इनमें से एक पोस्टर लेकर लाल प्लोक में खड़ा हो जाए तब मैं देखूंगा उनकी जुरत उन्होंने क्या बनाया आप कश्मीर को मैं बताना चाहता हूं कि अमीत शच्ची आये पिछले जिनों वहां सारी सडके बंद की गई और पताने कहां से हलिकाप्टर में किस जाज में आये और कहां किसी पहाड़ी पर उत्रे और आर्मी के गेरे में पताने किन लोगों को पकर पकर कर लाया और उन से बात की उसने और बोला कश्मीर खुश है और बाई बतावना किस कश्मीरी से आप मिले कौन खुश है यहां कई वो लोग बेटे हैं जो कश्मीर आए और कश्मीर के रूल अले जाज में आए यहांने याजा सब्दर हश्मी और दूसरे बहुत सी शायर लोग जिनको मैं जानता नहीं हूं जिनके नाम मुझे पता नहीं आए हैं और ग्रमन रियल्टी को देखा है वहां और यहां मीडिया में दिया है और पता नहीं है भी उनके खिलाब गेश द्रोही का मुझेमा नहीं चला है लेकिन उनको तयार रहना चाहे मेरे खल में चाहें भी कश्मीर में बदकिस्मिती यह हैं दोस्तान इतना बहा दुनिया में जैसे मोधी जी बोते हैं सबसे पड़ी जमोक्रासी है फ्रीडम है फ्रीडम आफ स्पेच है फ्रीडम आफ हूमेट है कानस्टूर्शन है सब कुछ अच्छा है लेकिन यहां आजाद साथ बिटे हैं मुझे लगता है किसी भी हंदुस्तानी को यह सेटिप्रियर देने की जरुरत नहीं है आजाद साथ को कि यह हंदुस्तानी है या नहीं है लेकिन इसको भी कश्मिर जाने पर फपन लिया और इसको camp ौट से जैसे बड़ा टेर्रीस्ट है, जैसे वही ये टेर्र स्था हैं. हंदुस्तान से आये थे हुर कश्विर, इनको जाने मादो यह वहां तुब OUR ही मचाएंगे ine यह इम्होरी चीडिएंगे त्हुक्ति टेमोक्रीयसी है मोदी जी की डेमोक्रीयसी है एंस्षा की विश्वास है थोड़ा सा एक दो मिनट मुझे अलावा बात करने का मौका दे दे पांच अगस जब ये हुआ मैं कुंका टी अब जब शब खून मा रहा गए रात के अंदेरे में जब ये काला कानू निकाला गया कि जम्मू कश्मीर को तक्षीम करो तीन हिसों में यूनियन टर्टी जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टर्टी और अलगा को बिलकुल आलग करो उससे पहले एक दिन का हाल में आपको बता हूँ कश्मीर में लाखों अमरनाथी आत्रिया आई हुए थे और खुशी से चल रहे थे सब कुछ ठीक ठाक था लाखों टूरिस्ट थे हावस बोड़ू में रूरल एरिया पता नहीं कहां कहां फौर फलंग एरिया जंगलू में जहां टूरिस रिजाटस है वहां बेठे हुए थे आराम से बेठे हुए थे खुशी-खुशी बेठे हुए कुछ नहीं हुथा सारा नार्मल था कोई हर्ताल नहीं था और मैं आपको बता दू मिल्टन सी धम तोड़ रही थे और सरकारी अदाद शुमार के मताबिब दो सब से डाई सब मिल्टन पूरे कश्मिर में थी और साथ लाक आठ लाक होज हमारे हाँ है तो दो सब क्या चीज़ हुए तो सब कुछ नार्मल था और हुर्यत जिसके बारे मैं आप जानते हैं किस अप्रेटर्स की शायद बड़ा फोरस है उनके जबान भी बंद हुई क्योंकि वो हड़ताल जिकाल देते कोई मानता नहीं तो बस साव मैं से दस दुकाने बांग रहती थी नपे खुले रहती प्रानस पोड़ाइज उट्यूल चलता था सकूल खुले रहते उनका कुछ वो अवामी सपोर्ट नहीं रहा था खत्म हुआ था तब मुदी जी कर दिया क्योंकि टाइम कम है इसलिए मैं मुकसरन बात करूंगा कि आज जो सिच्वेशन है मैं कल ही वहां से निकला हूँ आज कश्मीर का एक एक बच्चे से लेकर बुड़े तक मेरे खाल मैं हुजियत की बोली ही बोल रहा है मेरे कहल मैं पहली बार मोजी जी ने ये जो क जादम उठाया कश्मीरियों को पहली बार कठा किया इससे पहले इतना इतिहाद इतना मुद्धित कश्मीरी कभी नहीं हर वाकत वहां मैं बता दूँ तीन तीन ग्रुपस रहते थे सुसरी की तीन ग्रुपस में बटी रहती थी एक ग्रुप हो था जिन को हम कहेंगे कि प् परा और दूसरा ग्रुप जो हुरियत के सपोर्ट में था और ये था मेरे खाल में कभी 30 परसंट कभी 40 परसंट कभी 60 भी हो जाता था कभी 20 परसंट ही रहे जाता था और जो मैनिस्ट्री में जिन में कांग्रेस एंसी पीडिपी लेफ्ट पॉर्टियर्ट और अदर्स तो तीन ग्रुपस में कश्मीर डिवाइड था प्लिटिकली और आज क्या है आज मैंस्ट्रीम के लिए बोलने के लिए कुछ भी नहीं रखा जिसने नया जिसे कहते हैं हम कुलिकोज बर दिया डेक्स्ट्रोज बर दिया नई जिल्दगी लाई हुरियत में वो कहते हैं मैं आपको बता जूँ मैं एक बड़े नेता से मिला हुरियत के उसमें बोला ये 307 खतम किया ये हमारा कुछ प्राब्लिम नहीं है इससे हमारा तो कुछ नहीं बिगड़ा हम पहले ही मानते ही नहीं थे कंस्ट्रूशन को हिंदुस्तान को यह आप लोग मानते थे आजाजा मान मानते थे यह फारुकुदला मानते थे यह पीडीपी मानते थे यह उनकी समस्या है आप वो क्या कहेंगे आप लोगों को और मैं कहूंगा मोदी जी ने यह जो वार किया यह जो हमला किया यह सप्रेश पर नहीं है यह मैनिस्ट्रिम पर है यह हंदुस्तानी उपर है यह उस है और आप यह के तहर ऐसी बाइस साल का आदमी जो हिंदो जो कश्मीर में हर एक बोलता है कि कश्मीर में अगर हिंदुस्तानी है फस्ट नमबर नमबर पर वह भारुक उद्दला है और आप यह से के तहरत आपने उसको बांध रखा है अब देश के खला अब देश का दुश पावर शेयर कर रहा था आपके साथ मुबुबा मुफ्ति को आपने चीफ मिनिस्टर बना दिया तब देश दुरूही नहीं थे तब तो खुले थे आपने जो फाइदे उठाए अपने करोड़ू कमाए अपने लोगों को नोकरियों में लगा दिया सारे बेनिविटिस लि जो इन से बड़े सिकंडलों में मलविस हैं अनिजजाग जी के बेटे को क्यों नहीं बढ़ते हो अगर आप वाकई यहां का कानून चलाना चाहिए उनको क्यों नहीं बढ़ते हो ये सिर्फ मखालिकों को दवाने के लिए है और कश्मीर में मैं कहता हूँ कि मोजी जी ने हो नहीं जो कारवाई की है इसने अपने दुश्मन पाएदा किये दोस नहीं पाइदा की और कश्मीर में जो आग लगाई tantal जिए घाले तो। और हम उन्हीं में से चालती हैं हमने जीना सीखा है उन मिशिन गणू के साए में हमने जीना सीखा है और इन से नहीं डरते हैं लेकिन डरते जरूर हैं वो अरनाब गोस्वाइमी और वो कोई बक्षी मुच्छों वाला मुझे लगता है ये पाचिस्तान अफगानिस्तान का कोई है लगता है वो भी भंबारी करेगा कश्मिर पर पाचिस्तान पर अफगानिस्तान पर जितनी उसने लंजीद मुच्छे रखी है और इतने गारज़े हैं जैसे लगता है कि वो सारद पर साइचन पर लड़ रहा है कि मोजी ने जो आख कश्मिर में लगाई है इसमें हमारे हंदोस्तान भी नहीं बच सकता है जिस तरह से पाकिस्तान ने दैशत करदूं को पना दी उनको अफगानिस्तान में उनको पाला पोसा अब पाकिस्तान भी पुगत रहा है महां के लोग मर रहे हैं मझुदों में मारे कुंकि यहां कह रहे हैं कि जल्दी करो क्योंकि मुझे और ये लास्ट में आपको ये भी बता सुद्धा उता है मैंने पहले नहीं माना था है ने राज़क को कि मैं बोलू या मुझे पता है अभी से मुझे खाथशा है और आज़ाद साहद आपने दोस्तों से मैं आदत साब मैं इन से पहले ही रुकस्ट करके रखोंगा ये जो मैंने यहां अपने मान की बात भोली तो कि आप सब के सामने मुझे भी जज़वा आ गया कि साच बोलना चाहिए और पता नहीं सिरी नगर पहुँच कर देश द्रोही का मुगदिमा चलेगा कहा ले जाएंगे मुझे कि अब वहां जेलो में जगा नहीं है आप जाइपोर बेजा जाता है आगरा बेजा जाता है कोडवाल और दूसरी जेलों में 13 वरस के बच्चों को बेजा जाता हैजे और आप फिर यह उम्मीद रखेंगे कि तेरा वरस का बच्चा जो जेल में है ज कुरे हिंदुस्तान के अवां को बताईएं कि यह जो मोदी जी ने किया यह देश के ख़वाफ है जमु कश्मिर में तरक्य की यह जो बोल रहे हैं तरक्य के दर्वाजे कुलेंगे वह दर्वाजे आप वहाल के लिए खुलो इक बीँड़, वो दर्रकी के धरवाद यह जो महारेस्टर के किसान खुझकश कर रहे हैं, उनके लिए करो कॊनकी जिनदग़िया बचाओ, जो भुटबादों बर सोके हैं, उनके लिए कुछ करो, कशमिर में कोई भुटबाद पर नहीं सोता रहे हैं, कशमिर में हरे के पास आपको मकान है कश्मी के पास फ्रूर्ट है बहुत कुछ सोर्सिस हैं हमें आपके तरिकी कोई जरूर हैं हमें सिर्फ यह जो हमारा अकानिमी है हमारे जो स्टेटिस था वह बहाल करो, हम उसकी दिमार्ट कर रही है और मोजी जी, हम आपको कह रहे है इस देश के अवाम अब आपकी चाल को सुनने, समझने लगे है और माराश सरोर हरियाना में जो बदलाओ शरू हुआ है यह आएंदा तीन परसु में और गहरा हो जाएगा और ज़्यादा बढ़ेगा और उन्हेद है चार साल के बैद यह जोड़ी नहीं होगी आप इसके लिए काम कीजिए समाच की महतपूर घटनाओं की जानकारी के लिए MN TV को सस्क्राइब करें और साथ इसाथ बेल आइकन को दबाए ताकि आपको हर महतपूर जानकारी मिलती रहे